To facilitate domestic manufacturing for the ambitious goal of 280 gigawatts of installed solar capacity by 2030.
केंद्रीय वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman 2022 का बजट पेश कर रही हैं। कोरोना काल में पेश हो रहे बजट से समाज के हर वर्ग को काफी उम्मीदें हैं। चलिए जानते हैं कि फिलहाल बजट में क्या-क्या ऐलान किए जा रहे हैं। 2022 के बजट में कहा गया है कि बड़े पैमाने पर ई वाहन के चार्जिंग स्टेशन नहीं मिल पाते क्योंकि जगह की कमी होती है, इसीलिए बैटरी अदला बदला नीति लाई जाएगी। यानी कि बजट में सबसे बड़ी घोषणा बैटरी अदला बदला नीति लाई जाएगी। वहीं ई पासपोर्ट इसी साल जारी होंगे। इसी के साथ खेती में भी मदद करेगा ड्रोन, यानी कि तकनीक का इस्तेमाल खेती में भी होगा, किसान ड्रोन का इस्तेमाल होगा। इससे फसल मूल्यांकन, भूमि अभिलेख, कीटनाशकों का छिड़काव सब किया जा सकेगा। वहीं आपको बता दें कि नॉर्थ ईस्ट के लिए विकास योजना लॉन्च होगी। भारत अपनी विकास यात्रा जारी रखेगा, ऐसा भी ऐलान किया गया है। और साथ ही बजट 2022 में ऐलान किया गया है कि नॉर्थ ईस्ट के विकास के लिए योजना लॉन्च होगी, इससे वहां के लोगों का जीवन स्तर सुधरेगा। 2022-23 में पीएम आवास योजना के तहत 80 लाख मकान बनाए जाएंगे। इनके लिए अड़तालीस हजार करोड़ का फंड रखा गया है। वहीं निर्मला सीतारमन ने बजट पेश करते हुए कहा है कि डिजिटल विश्वविद्यालय की स्थापना होगी। निर्मला सीतारमन ने कहा कि कोरोना काल में पढ़ाई का काफी नुकसान हुआ है। वो बोली कि एक क्लास एक टीवी चैनल को 12 से बढ़ाकर 200 टीवी चैनल किया जाएगा। इसके अलावा डिजिटल विश्वविद्यालय की स्थापना होगी। वहीं मानसिक समस्याओं के लिए भी नेशनल टेलीमेंटल हेल्थ प्रोग्राम भी शुरू होंगे। वहीं ज्यादा से ज्यादा डिजिटल विश्वविद्यालयों की स्थापना की जाएगी। वहीं आपको बता दें कि ऑर्गेनिक खेती को भी बढ़ावा देने के लिए सरकार ने कुछ योजनाएं बनाई हैं और राज्य सरकारों को प्रोत्साहित करेगी सरकार। और वहीं अपने सिलेबस में फार्मिंग कोर्स को भी जोड़ेंगे और साथ में गंगा कॉरिडोर में नेचुरल फार्मिंग को बढ़ावा दिया जाएगा। वहीं छोटे उद्योगों को क्रेडिट गारंटी स्कीम से मदद भी दी जाएगी। कहा गया है कि रेलवे छोटे किसानों, छोटे व मध्यम उद्यमियों के लिए नए प्रोडक्ट और कुशल लॉजिस्टिक्स सर्विसेज तैयार करेगा। गरीबों के लिए 80 लाख नए मकान भी बनाए जाएंगे। इसी के साथ किसानों को और गरीबों को काफी ध्यान में रखकर ये बजट सरकार पेश करती हुई वित्त मंत्री ने बताया कि 2022-23 के बीच नेशनल हाईवे की लंबाई को 25,000 किलोमीटर तक बढ़ाया जाएगा। पहाड़ी क्षेत्रों के पर्वतमाला रोड को पीपीपी मोड्स पर लाया जाएगा।
वहीं आपको बता दें कि अगले तीन सालों में 400 वंदे भारत ट्रेनें आएँगी। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने कहा है कि अगले तीन साल में 400 नई वंदे भारत ट्रेनें तैयार की जाएँगी। इसके साथ अगले तीन सालों में 100 पीएम गति शक्ति कार्गो टर्मिनल भी तैयार किए जाएँगे। साथ ही आठ नई रोपवे का निर्माण भी किया जाएगा। तो ये बजट से जुड़ी अब तक की सबसे बड़ी हाईलाइट। सीतारमन ने कहा कि बजट से किसान और युवाओं को फायदा होगा। आत्मनिर्भर भारत से 16 लाख युवाओं को नौकरियाँ भी दी जाएँगी। वहीं एयर इंडिया का विनिवेश को भी पूरा किया जाएगा और एलआईसी का आईपीओ भी जल्द ही मार्केट में लाया जाएगा। आपको बता दें कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने कहा है कि बजट से भारत को अगले 25 साल की बुनियाद मिलेगी। अगले वित्त वर्ष में आर्थिक ग्रोथ नौ दशमलव दो फीसद रहने की उम्मीद भी जताई है। वहीं ये भी कहा गया है कि मौजूदा वर्ष में भारत की आर्थिक ग्रोथ नौ दशमलव दो फीसद रहने का अनुमान है और ये बड़ी अर्थव्यवस्थाओं में सबसे ज्यादा है। वहीं आपको बता दें कि अभी बजट जो है पेश किया जा रहा है संसद में और बजट से जुड़ी कुछ हाइलाइट्स जिसमें किसानों को और युवाओं को काफी ध्यान में रखा गया रखकर ये बजट पेश किया गया है। आपको बता दें कि इस बजट बार के बजट में निर्मला सीतारमन के पिटारे में फिलहाल सबके सबके लिए कुछ ना कुछ निकलता हुआ दिखाई दे रहा है और वहीं सबकी नजरें हेल्थ, किसान और टैक्स और शिक्षा पर पहले से ही लगी हुई थी और उसी को लेकर अभी वित्त मंत्री सीतारमन घोषणाएँ करती हुई दिखाई दे रही हैं। फलों और सब्जियों के लिए भी योजना बनाई गई है, छात्रों के लिए ई विद्या योजना भी बनाई गई और किसानों के लिए काफी बड़ी घोषणाएँ की गई हैं। आपको बता दें कि विकास की रफ्तार को मजबूत करता हुआ ये बजट चार प्राथमिकताओं को इसमें गिनाया गया है। वित्त मंत्री ने कहा है कि ये बजट अगले 25 साल का विजन पेश करता है, यानी इस बजट को विकास से जोड़कर देखा जा रहा है और कहा जा रहा है कि 25 साल का विजन आप इस बजट से देख सकते हैं कि हमारी सरकार का 25 साल तक का क्या विजन है। युवाओं, महिलाओं, एससी, एसटी को विकास के लिए और पब्लिक निवेश निवेश बढ़ाने के लिए यह बजट ढांचा पेश करता है। वित्त निर्मला सीतारमन ने कहा कि हम कई दिशाओं में इस बजट के जरिए आगे बढ़ रहे हैं। वहीं आप देखिए संसद में पीएम मोदी भी थपथपाते हुए नजर आ रहे हैं टेबल को और वहीं चार प्राथमिकताएँ कौन-कौन सी गिनवाई गई हैं, समावेशी विकास, उत्पादकता बढ़ाना, ऊर्जा ट्रांसफॉर्मेशन और निवेश को बढ़ावा देना। इन चार प्राथमिकताओं को इस बजट में गिनाया गया है। कहा गया है कि ये बजट विकास की रफ्तार को मजबूत करेगा।
वहीं आपको बता दें कि निर्मला सीतारमन ने एक और बड़ा ऐलान किया है कि गांव-गांव होगा ब्रॉडबैंड, यानी कि गांव-गांव में ब्रॉडबैंड को लागू किया जाएगा। वहीं रक्षा अनुसंधान बजट 25 फीसदी बढ़ाएँगे, निजी कंपनियाँ डीआरडीओ के साथ काम करेंगी।
10.6.
वहीं वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने जो बजट पेश किया उसमें रक्षा क्षेत्र के आधुनिकीकरण पर भी जोर दिया गया है। साथ में दलित किसानों की भी सरकार मदद करेगी। महिलाओं के लिए पोषण दो योजना लागू की जाएगी। तो इस तरीके की तमाम अनाउंसमेंट बजट में की जा रही हैं, जो कि एक विकास का बजट फिलहाल बताया जा रहा है। इस बजट में ऑर्गेनिक खेती पर काफ़ी जोर दिया गया है। ऑर्गेनिक खेती के साथ साथ आंगनबाड़ी पोषक स्कीमें भी बताई जा रही हैं और गरीबों के लिए 80 लाख नए मकान की भी योजना बजट में दिखाई गई है। फिलहाल आप देख सकते हैं कि बजट में काफ़ी घोषणाएँ देखने को मिल रही हैं और चार्जिंग स्टेशनों की भी स्थापना की जाएगी। ये भी बताया जा रहा है कि ज़्यादा से ज़्यादा इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पर जोर दिया जाएगा और उसको लेकर जो भी चार्जिंग की समस्या है उसके ऊपर भी ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान दिया जाएगा। वहीं सौर ऊर्जा को भी बढ़ावा देने की बात कही जा रही है कि हम सौर ऊर्जा के ऊपर भी बढ़ावा देंगे। गाँव में ऑप्टिकल फाइबर भी लगाए जाएँगे, साथ में 5G सर्विस भी शुरू की जाएगी। गेमिंग सेक्टर के विकास के लिए पैनल का गठन किया जाएगा। 5G उपकरणों के लिए पीएलआई स्कीम लॉन्च की जाएगी। आपको बता दें कि काफ़ी घोषणाएँ इस बजट के माध्यम से गाँव में ऑप्टिकल फाइबर के लिए ऑर्डर होंगे। 5G सर्विस के लिए स्पेक्ट्रम ऑक्शन होगा। गेमिंग सेक्टर के विकास के लिए पैनल का गठन किया जाएगा। तो ये अभी फ़िलहाल की अब तक की घोषणाएँ जो कि बजट में की जा रही हैं। जीडीपी का हिस्सा काफ़ी आगे रहेगा, ऐसी उम्मीद है। जीडीपी बढ़ने का अनुमान लगाया जा रहा है और 2022 में 5G भी भारत में आ जाएगा, इसकी भी घोषणा की गई है।
This will facilitate credit availability for digital infrastructure and clean energy
तो फिलहाल आप देख सकते हैं कि बहुत सारी ऐसी घोषणाएँ जो कि खेती को, किसानों को ध्यान में रखकर की गई हैं।
Venture capital and private equity invested more than 5.5 lakh crores last year, facilitating one of the largest startup and startup growth system.
स्वास्थ्य पोषण सेक्टर में काफ़ी सुधार हुआ है, ऐसा कहा जा रहा है। हाईवे पर बीस हज़ार करोड़ रुपए खर्च किए जाएँगे। महिलाओं के लिए तीन नई योजनाएँ लागू की जाएँगी।
Scaling up this investment requires a holistic examination of regulatory and other restrictions.
इस तरीके की तमाम घोषणाएँ इस बजट के माध्यम से।
An expert committee will be set up to examine and suggest appropriate measures.
फिर से आ गया है कोरोना। घर पर रहने में ही है सबकी भलाई। अब आपको मेडिकल स्टोर पर लंबी लाइन में नहीं लगना। बिग ब्लिस लेकर आएगा 10 मिनट में आपके घर पर दवाई। बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान।